आज हम जा रहे हैं साइंग डिए सीपी सर्वर कैसे कंफिगर किया जाता है तो चोटा सा हमारा सेनेरियो है जिसमें एक राउटर है और दो पीसी है और एक स्विच है तो चलते हैं इस कंफिगर करने के लिए आज़े हैं से एलाइए मोड पर आगे नो इनेबल पॉंफिक टी पहले हम आईपी एड्रेस देंगे इंटरफेस पर तो फर्सली हम इंटरफेस पर जा रहे हैं ठीक है फिर आईपी एड्रेस वर्ट 10.10.1.255.255.255.255.0 देख सकते हैं कि हमारा राउटर है उसका लिंक अप हो गया है इस जो इंटरफेस है वो अप हो गया है अब हम चलते हैं आईपी एड्रेस पी इसका इप है कौन सा नेटवर्क हम दे रहे हैं पूरा क्लास 10 की रेंज बट हम क्लास सी यूज़ कर रहे हैं तो हमारा डिफोल्ट जो राउटर होगा उसकी आईपी क्या रहेगी 10.10.1 और डिनस सर्वर की क्या रहेगी 10.10.10.2 इसको 2 रख देंगे ठीक है फिर एक्सिट कर रहे हैं और हम क्लाइंट को जाकर देख रहे हैं कि जो हमारा डिफोल्ट क्लाइंट है क्या उसको आईपी मिल रहा है और नहीं मिल रहा है और आप देख सकते हो कि यहां यह आईपी मिल रहा है 10.2 और दूसरे सिस्टम पर भी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है चेक कर लेंगे हम मिन्स आप देख सकते हो आई-पी एड्रेस 10.0.0.3 सबनेट मास क्लास C के लिए रखिए डिफोल्ल गेट भी दे रखा है जो हमने दे रखा था उसको राउटर का डिनस सर्वर भी है अब इसमें एक चीज और हम कर सकते हैं जैसे की जैसे की हम कुछ आई-पी रिजर्व करते हैं इसलिए हम इसको रिजर्व करना था था उसकी भी कुछ कमांडे होती है यह कमांडे आई-पी डी-एस से की एक्सक्लूड एड्रेस कोहां से कहां तरका तो एक्जाम्पल के लिए हम 10.10.2 से लेकर 10.10.5 तक दे देते हैं अभी आपने देखा कि 10.10.10.0.0.2 वह राउट PC1 को मिला हुआ है और 10.10.10.0.0.3 PC2 को बट अभी हम देख पाएंगे अभी होता है अब बंद करते हैं अब हम जाता है PC पे PC पे कमांड चिलाते हैं अब देख सकते हो यहां 10.10.0.6 के IP में लेगे कि 5 तक प्रिजर्व हो चुका है यहां पर देख सकते हो यह दूसरे PC को क्या मिल रहा है यह सेमन मिल रिया ऑके झाल झाल झाल